बच्चों की मेंटल और फिजिकल ग्रोथ के साथ ही उनकी इम्यूनिटी को पांच खाने की चीजें बुरी तरीके से प्रभावित करती हैं। अगर आपका बच्चा इन पांच चीजों को खाने का आदी है तो आपको उसे बदलने के लिए कमर कस लेनी चाहिए। कुछ फूड ऐसे हैं जो स्वाद में तो बेस्ट होते हैं, लेकिन बच्चों की सेहत के लिए नहीं है। इन फूड का लगातार सेवन करने से बच्चों की ग्रोथ और इम्यूनिटी ही वीक नहीं होती, बल्कि इससे उनका लिवर भी खराब होने लगता है। तो आइए जानते हैं ये पांच फूड कौन से हैं। सॉफ्ट ड्रिंक्स, सोडा या कोला पीने से डायबिटीज और मोटापे का खतरा बढ़ जाता है। अपने बच्चों को पैकेज फलों के रस का सेवन न करने दें, इसमें सिर्फ सोडा, शुगर के अलावा कुछ नहीं होता। फ्रेंच फ्राइज फ्रेंच फ्राइज बच्चों को बहुत पसंद होते हैं, लेकिन ट्रांस फैट और कैलोरी से भरी हुई ये चीज बच्चों के डाइजेशन के लिए बहुत हानिकारक है। आप अगर फ्राइज को रिप्लेस ही करना चाहते हैं तो आलू की जगह शकरकंद या दूसरी सब्जियों को शामिल करें। शुगर ग्रेन शुगर से भरपूर चीजों में फाइबर न के बराबर होता है, जैसे क्रीम रोल में फैट और शुगर के अलावा इसमें कोई भी पोषक तत्व नहीं होता है। बच्चों को ऐसी चीजें दें जिसमें 10 ग्राम से कम चीनी और कम से कम 3 ग्राम फाइबर हो। प्रोसेस फूड कई शोध कहते हैं कि प्रोसेस रेड मीट जैसे हॉट डॉग डायबिटीज और पेट के कैंसर का खतरा बढ़ा सकते हैं। हॉट डॉग सोडियम, वसा और नाइट्रेट से भरे हुए होते हैं, जिनसे कैंसर का खतरा होता है। अगर आप डेली मीट खरीदते हैं तो कम सोडियम कार्बनिक वेरिएंट के लिए जाएं जो एक्स्ट्रा नाइट्रेट्स फ्री हो। फ्रूट फ्लेवर वाली चीजें फ्रूट यानी फल वाले फ्लेवर को पढ़कर यह न समझे कि कोई चीज फलों से बनी हुई है। उदाहरण के लिए फ्रूट केक या फ्रूट गमी कैंडी की तरह चीनी से भरे होते हैं। यह चीजें शुगर और केमिकल से भरी होती हैं, जो बच्चों के दांतों से चिपक कर कैविटी की प्रॉब्लम देती है। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।